Good morning all of you. आज हम हिंदी ग्रामर में चैप्टर ट्वेंटी फाइव मौखिक व लिखित अभिव्यक्ति स्टार्ट करेंगे। पेज नंबर वन हंड्रेड थर्टी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस चैप्टर में देखेंगे कि मौखिक व लिखित अभिव्यक्ति क्या होता है। जीवन भर भाषा का प्रयोग मनुष्य तीन प्रकार से करता है, बोलकर, लिखकर और पढ़कर। जीवन भर भाषा का प्रयोग मनुष्य किससे प्रकार करता है? तीन प्रकार से करता है, जैसे बोलकर, लिखकर और पढ़कर। रचनात्मक अभिव्यक्ति भी दो प्रकार की होती है। रचनात्मक अभिव्यक्ति भी दो प्रकार की होती है, मौखिक अभिव्यक्ति और लिखित अभिव्यक्ति। अब मौखिक अभिव्यक्ति क्या होती है, सबसे पहले वो देखिए। जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में मौखिक अभिव्यक्ति की भूमिका रहती है। मतलब जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में मौखिक मतलब बोलकर इसकी अभिव्यक्ति की भूमिका होती है। चाहे वह सवेरे उठकर माँ से नाश्ता मांगना हो या किसी बड़े पद के लिए साक्षात्कार देना हो। वह एग्जाम्पल के तौर पे बता रहे हैं, चाहे हमें सुबह माँ से नाश्ता मांगना हो या किसी बड़े पद के लिए मतलब किसी बड़ी पोस्ट के लिए साक्षात्कार मतलब इंटरव्यू देना हो, तो कैसे होता है ओरल। भाषा की दक्षता और उसका कुशल प्रयोग ही सामने आता है। भाषा की दक्षता और उसका कुशल प्रयोग ही सामने आता है। मौखिक अभिव्यक्ति के कई रूप माने जाते हैं, सामने आते हैं, जिसमें से कुछ इस प्रकार है। मतलब मौखिक अभिव्यक्ति के कई रूप सामने आते हैं, जिसमें से कुछ इस प्रकार दिए गए हैं। जैसे अंताक्षरी, अंताक्षरी खेलते हैं वह भी मौखिक अभिव्यक्ति है। कविता, कविता पाठ, कहानी वचन, वार्तालाप, कार्यक्रम संचालन, घटना वर्णन, भाषण, वाद विवाद, संवाद वाचन, साक्षात्कार, समाचार वाचन और वाचिक अभिनय। तो ये सब क्या है, मौखिक अभिव्यक्ति के अंतर्गत आते हैं। तो मौखिक अभिव्यक्ति के लिए ध्यान देने वाली बातें कौन सी है वो देखिए। अच्छी मौखिक अभिव्यक्ति के लिए निम्नलिखित बातों का ध्यान आवश्यक है। कौन सा? संकोच रहित होकर बोलिए, मतलब संकोच रहित होकर मतलब बोलिए। शुद्ध व सरल भाषा का प्रयोग करना चाहिए, शुद्ध और सरल भाषा का प्रयोग करना चाहिए। उच्चारण स्पष्ट एवं प्रभावशाली होने चाहिए। उच्चारण कैसे होने चाहिए? स्पष्ट और प्रभावशाली होने चाहिए। आवश्यकता अनुसार मुहावरों और लोकोक्तियों का भी प्रयोग करना चाहिए, मतलब आवश्यकता अनुसार आवश्यकता हो तो लोकोक्तियों और मुहावरों का भी प्रयोग किया जा सकता है। ये हो गई हमारी मौखिक अभिव्यक्ति। अब लिखित अभिव्यक्ति में क्या आता है देखिए। लिखित अभिव्यक्ति भी के कई रूप होते हैं। लिखित अभिव्यक्ति के भी कई रूप होते हैं, जैसे संवाद लेखन होता है, डायरी लेखन होता है, समाचार लेखन होता है, कविता लेखन, कहानी लेखन, अनुच्छेद लेखन, ईमेल लेखन, निबंध लेखन और एक और लास्ट क्या है सेवन पॉइंट पत्र लेखन। ये किसके अंतर्गत आते हैं? लिखित अभिव्यक्ति के अंतर्गत आते हैं और लिखित अभिव्यक्ति के भी ये रूप हैं। इसके बाद लिखित अभिव्यक्ति के अन्य रूप, अभिव्यक्ति के अन्य रूप कौन से होते हैं देखिए।
इसके, इनके अतिरिक्त आधुनिक समय की आवश्यकता अनुसार कुछ अन्य अभिव्यक्तियाँ भी होती हैं। मतलब इनके अतिरिक्त आधुनिक समय मतलब आजकल के समय की आवश्यकता अनुसार कई अन्य अभिव्यक्तियाँ भी होती हैं। कौन सी? संदेश लेखन, नोटिस लिखना, किसी को नोटिस लिखने के लिए विज्ञापन लिखना मतलब एडवर्टाइजमेंट, रिपोर्ट लिखना, लेख लिखना और जीवनी लेखन, ये सब क्या है? अभिव्यक्ति के कुछ अन्य रूप हैं।